ओम जै श्री हरी विश्णूप। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सुनाने वाली हूँ सत्यनारायन व्रत की कथा। भगवान सत्यनारायन का अपने मन में ध्यान कीजिये और प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायन भगवान कीजये। बताईए जिससे थोड़े समय में ही पुन्य मिले और मनोवांशित फल भी मिल जाए इस प्रकार की कथा सुनने की हम इच्छा रखते हैं सर्व सास्त्रों के ग्याता स्री सूत जी बोले हे वैश्णों में पूझे आप सभी ने प्राणियों के हित की बात पूछी है इसलिए म योगी राज नारत जी दूसरों के हित की इच्छा के लिए अनेकों लोकों में घूंगते हुए मृत्यू लोक में आ पहुंचे यहां उन्होंने अनेक योनियों में जन में प्राया सभी मनुश्यों को अपने कर्मों द्वारा अनेकों दुखों से पीडित देखा उनका द देवों के इच्छ नारायन की स्तूती करने लगे जिनके हाथों में शंक चक्र गदा और पद्म थे और गले में वर्माला पहने हुए थे श्तूती करते हुए नारत जी बोले हे भगवान आप अत्यंत शक्ती से संपन्न है मन तथा वाणी भी आपको नहीं पा सकती है निर रहे हैं उसे निशंग को छोकर कहो इस पर नारत मुनी बोले कि हे प्रभु मृत्यू लोग में अनेक योनियों में जन्मे मनुष्य अपने कर्मों के द्वारा अनेकों दुखों से दुखी हो रहे हैं हे नात आप मुझ पर अगर दया रखते हैं तो बताईए कि वो मनुष मनुष्य थोड़ी प्रयास से ही अपने दुखों से कैसे चुटकारा पा सकते हैं भगवान श्री हरी बोले हे नारद मनुष्यों की भलाई के लिए तुमने बहुत अच्छी बात पूची है जिसके करने से मनुष्य मुह से चूट जाता है वह बात मैं तुमसे कहता हूं उ अच्छी तरह विधान पुर्वक करके मनुष्य तुरंत ही यहां सुख भोग कर मरने पर मोक्ष को प्राप्त करता है श्री हरी के वचन सुनकर नारद जी बोले कि उस व्रत का फल क्या है और उसका विधान क्या है यह व्रत किस ने किया था इस व्रत को किस दिन करना नारद की बात सुनकर श्री हरी बोले दुख और शोप को दूर करने वाला यह सभी स्थानों पर विजय दिलाने वाला है मानों को भक्ति और श्रध्धा के साथ शाम को श्री सत्यनाराण की पूजा धर्म परायन होकर ब्रांभनों और बंधों के साथ करनी चाहिए भक्ति भाव से ही नैवेद्य केले का फल घी दूद और गेहूं का आटा सवाया लें गेहूं के स्थान पर साथी का आटा शक्कर तथा गुड लेकर और सभी भक्षन योग्य पदार्थों को मिलाकर भगवान का भोग लगाएं ब्रांभनों सहित बंधू बांधों को भी भोजन क पर आएं इसके बाद स्वयम भोजन करें भजन कीर्थन के साथ भगवान की भक्ति में लीन हो जाएं इस तरह से सत्यनाराण भगवान का यह व्रत करने पर मनुष्य की सारी इच्छाएं निश्चित रूप से पूरी होती हैं इस कली काल में आर्थात कलियुग में द्धान्य की वृध्धी करता है स्वभाग अखंड करता है और संतान प्राप्ति के लिए किया जाता है कल युग में यह सबसे चोटा सा उपाय है इस प्रकार स्री सत्यनारायन भगवान की कथा का प्रथम अध्याय समाप्त हुआ प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायन पुर्वक कहूंगा आप सब ध्यान पुर्वक सुनिए एक समय की बात है रमणी या काशी नगरी में कोई अत्यन्त निर्धन ब्राम्वन रहता था भूक और प्यास से व्याकूल होकर वह प्रती दिन प्रित्युपर भटकता रहता था ब्राम्वनों से प्रेम करने वाले भगवान ने उस दुखी ब्राम्वन को देखकर व्रिद्ध ब्राम्वन का रूप धारन करके उस द्विज से आदर पुर्वक पूछा हे विप्र प्रती दिन अत्यन्त दुखी होकर तुम किसलिए प्रित्युपर भ्रह्मन करते रहते हो हे द्विजिस्रेष्ट यह सब ब पुर्वक बतलाईए व्रिद्ध ब्राम्वन बोला हे ब्राम्वन देव सत्तनारान भगवान विश्नु अभिष्ट फल को देने वाले हैं हे विप्र तुम उनका उत्तम व्रत करो जिसे करने से मनुष्य सभी दुखों से मुक्त हो जाता है व्रत के विधान को भी ब्राम् ब्राम्वन को रात में नीद भी नहीं आई अगले दिन प्रातहकाल उड़कर सत्यनारान का व्रत करूंगा ऐसा संकल्प करके वह ब्राम्वन भिक्षा के लिए चल पड़ा उस दिन ब्राम्वन को भिक्षा में बहुत साधन प्राप्थ हुआ उसी धन से उसने बंधु बा ब्राम्वन के इस व्रत को करके वह समस्त पापों से मुक्त हो गया और उसने दोड़लब मुक्षपद को ब्राप्त किया हे विप्र प्रिथ्वी पर जब भी कोई मनुष्य स्री सत्यनारायन का व्रत करेगा उसी समय उसके समस्त दुख नश्ठ हो जाएंगे हे ब्राम्वन इस प्रकार भगवान नारायन ने महत्मा नारत जी से जो कुछ कहा वह मैंने सब आप लोगों से कह दिया आगे अब और क्या कहूं तब ब्राम्वन बोले हे मुने इस प्रिथ्वी पर उस ब्राम्वन से सुने हुए इस व्रत को और किस ने किया हम वह सब सुनना चाहते हैं उस व्रत पर हमारी श्रद्धा हो रही है श्री सूती जी बोले हे मुनियो प्रिथ्वी पर जिसने यह व्रत किया उसे आप लोग सुने एक बार वह द्विज शेष्ट अपने धन संपत्ती के अनुसार बंधु बांधमों तथा परिवार जनों के साथ व्रत करने के लिए उद्यत हुआ इसी बीच में एक लकड़ा वहां आया और लकड़ी बाहर रखकर उस ब्रामभण के घर गया प्यास से व्याकूल बहलकड़ा उस ब्रामभण को व्रत करता हुआ देखकर प्रणाम करके उससे बोला हे प्रभो आप यह क्या कर रहे हैं इसके करने से किस फलकी धन धान्य आदी प्राप्त हुआ है जल पीकर तथा प्रसाद ग्रहण करके वह लकड़ हारा नगर चला गया सत्तनारायण देव के लिए मन से ऐसा सोचने लगा कि आज लकड़ी बेशने से जो भी धन प्राप्त होगा उसी धन से भगवान सत्तनारायण का स्रेष्ट व्रत कर इस प्रकार मन में चिंतन करता हुआ लकड़ी को मस्तक पर रखकर वह उस सुन्दर नगर में गया जहां धन संपन्य लोग रहते थे उस दिन उसने लकड़ी का दुगना मुल्य प्राप्त किया इसके बाद प्रसन्य हृदय होकर वह पके हुए केले का फल शक्कर घी दूद और गेहु का चुरुण सवाया मात्रा में लेकर अपने घर आया तत्पस्चात उसने अपने बंधु बाध्वों को बुला कर विधिविधान से भगवान श्री सत्यनारायन का व्रत किया और इस व्रत के प्रभाव से वह पुत्र और धन आदी से संपन्य हो गया और इस लो प्रायन व्रत की कथा का तीसरा अध्याय श्री सूत जी बोले हे स्रेश्ट मुनियों अब मैं पुने आगे की कथा कहूंगा आप लोग ध्यान पुर्वक सुनिए प्राचेन काल में उलका मुख नाम का एक राजा रहता था वह जितेंद्रिय सत्यवादी तथा अत्यंत नदी के तड़ पर श्री सत्त नारायन का व्रत कर रहा था उसी समय व्यापार के लिए अनेक प्रकार की पुश्कल धनरासी से संपन्न एक साधु नाम का बनिया वहां आया भद्रसीला नदी के तट पर नाव को स्थापित करके और राजा के समीप गया और राजा को उस व् मुझे भी बताईए मैं इसे सुनना चाहता हूं राजा बोले हे साधो पुत्र आधी की प्राप्ति की कामना से अपने बंधु बाधों के साथ मैं अतुल तेज संपन्य भगवान विश्णु का व्रत और पूजन कर रहा हूं राजा की बात सुनकर साधु ने आदर पुर्व अपने घर आया उसने अपनी भार्या से संतती प्रदान करने वाले इस सत्य व्रत को विस्तार पुर्वक बताया तथा जब मुझे संतान प्राप्त होगी तब मैं इस व्रत को अवश्य करूंगा इस प्रकार उस साधु ने अपनी भार्या लीलावती से कहा एक दिन उसकी लीलावती नाम की सती साध्वी भार्या पती के साथ आनंद चित्त से रितु कालिन धर्माचरण में प्रवित हुई और भगवान श्री सत्यनारयन की गृपा से उसकी वह भार्या गर्भिणी हुई दस्वे महीने में उससे कन्या रतने की प्राप्ती हुई और शुकलपक्ष तिस्री सत्यनारायल के व्रत को क्यों नहीं कर रहे हैं साधु बोला हे प्रिये इसके विवाह के समय में यह व्रत करूंगा इस प्रकार अपनी पत्नी को भली भाती आस्वस्त करके वह व्यापार करने के लिए नगर की उर्च लगया इधर कन्या कलावती अपने पिता के घर म की खोज करो ऐसा दूद से कहकर शीक रही उसे भेज दिया उसकी आग्या प्राप्त करके दूद कांचन नामक नगर में गया और वहां से एक वणिक का पुत्र लेकर आया उस साधू ने उस वणिक के पुत्र को सुंदर और गुणों से संपन देखकर अपनी जाती के लोगों तथा बंधू बाधवों के साथ संतुष्ट चित्त होकर विदेविधान से वणिक पुत्र के साथ कन्या का विवाह कर दिया उस समय वह साधू बनिया दुरभाग्यवस भगवान का वह उत्तम व्रत करना भूल गया पुर्व संकल्प के अनुसार विवाह के समय में व्रत करने के कारण भगवान उस पर रुष्ट हो गये कुछ समय के पस्चाथ अपने व्यापार कर्म में कुशल वह साधू बनिया काल की प्रेरणा से अपने दामाद के साथ व्यापार के लिए समुद्र के समी पिस्तित रत्नसारपूर नामक सुंदर नगर में गया और अपने श्री समपन्न दामाद के साथ वहाँ व्यापार करने लगा उसके बाद में दोनों राजा चंद्र केतू के रमणिय नगर में गये उसी समय भगवान श्री सत्यनारायन ने उसे भष्ट प्रतिग्य देखकर इसे दारूर कठिन और महान दुख प्राप्थ होगा यह इसके बाद राजा के दूत वहाँ आ गये जहां वह साधू वणिक था और वहाँ राजा के धन को देखकर वे दूत उन दोनों वणिक पुत्रों को बांध कर ले आए और हर्स पुर्वक दोड़ते हुए राजा से बोले हे प्रभो हम दो चोर पकड़ कर लाए हैं देखकर आप आग्या दें। करदर भटकने लगी कलावती कन्या भी भोजन के लिए इधर उधर प्रति दिन घूमने लगी एक दिन भूख से पीडित कलावती एक ब्रामभण के घर गई वहां जाकर उसने श्रीशत्यनारायन के व्रत और पूजन को देखा वहां बैटकर उसने खथा सुनी और वर्दा करने वर्द को उद्यत हुई और प्रसन्न मन से उस साथ्वी ने बंधु बांधों के साथ भगवान श्रीशत्यनारायन का व्रत किया तथा इस प्रकार प्रातना की हे भगवन आप हमारे पती एवं जामाता के अपराद को छमा करें। वे दोनों अपने घर शीक्र ही आ जाएं। इस व्रत से भगवान चत्तनारायन पुनह संतुष्ट हो गए तथा उन्होंने निरिपस्रेष्ट चंद्रकेतु को स्वपन दिखाया और स्वपन में कहा हे नि स्वपन में ऐसा कहकर भगवान चत्तनारायन अंतरध्यान हो गए। इसके बाद प्रतहकाल राजा ने अपने सभासदों के साथ सभा में बैठकर अपना स्वपन सुनाया और कहा दोनों वडिक पुत्रों को शीग्रही मुक्त कर दो। राजा की ऐसी बात चुनकर वे राज पुरुस दोनों महाजनों को बंधन मुक्त करके राजा के सामने लाकर विनयपुर्वक बोले हे महाराज बेड़ी बंधन से मुक्त करके दोनों वडिक पुत्र लाए गए हैं। इसके बाद दोनों महाराज निरिपस्रेष्ट चंद्रिकेतु को प्रणाम करके अपने पु कोई भय नहीं है राजा ने वस्त्र अलंकार देकर उन दोनों वणिक पुत्रों को संतुष्ट किया तता सामने मुलाकर वाणी द्वारा अत्यधिक आनंदित किया और पहले जो धन लिया था उसे दुगना करके दिया उसके बाद राजा ने पुनह उनसे कहा हे साधो अब हमावैश्यों ने अपने घर की और प्रस्थान किया इस प्रकार स्री सत्यनारायंण भगवान की कथा का तीसरा अध्याय समाप्थ हुआ तो प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायंण भगवान की जै स्री सूती जी बोले साधू बनिया मंगला चरण करके और ब्राम्भणों को धन देकर अपने नगर के लिए चल पड़ा साधू के कुछ दूर जाने पर भगवान सत्य नाराण ने उसकी सत्यता की परिक्षा लेने की जिग्यासा से पूछा साधू तुम्हारी नाव में क्या भरा है तब धन के मद में चूर होकर दोनों महाजनों ने अवहेलना पुर्वक हसते हुए कहा हे दंडी सन्यासी क्यों पूछ रहे हो क्या कुछ मुद्रा लेने की इच्छा है हमारी नाव में तो लता और पत्ते आदी भरे हैं ऐसी निश्ठूर वाणी सुनकर सत्तनारायन वेशधारी स्री दंडी बोले तुम्हारी बात सच हो जाए ऐसा कहकर दंडी सन्यासी का रूप धारन किये हुए भगवान कुछ दूर जाकर समुद्र के समीप बैठ गए दंडी के चले जाने पर नित्यक्रिया से निवित होकर उत्री हुई अर्थात जल में उपर की और उठी हुई नौका को देखकर साधू अत्यंत आश्चरे में पढ़ गया और नाव में लता और पत्ते आदी देखकर मुर्चित होकर प्रित्यू पर गिर पड़ा सचेत होने पर वनिक पुत्र चिंतित हो गया तब उसके दामाद ने इस प्रकार कहा आप शोक क्यों करते हैं दंडी ने श्राब दे दिया है इस स्थिती में वे ही चाहें तो सब कुछ कर सकते हैं इसमें संसय नहीं है अतह उन्हीं की शरण में चले वहीं जाकर मन की भासन रूप अपराद किया है आप मेरे उस अपराद को छमा करें ऐसा कहकर बारम बार प्रणाम करके वह महान शोक से व्याकुल हो गया दंडी ने उसे रोता हुआ देखकर कहा हे मुर्ख रो मत मेरी बात सुनो मेरी पूजा से उदासीन होने के कारण तथा मेरी आज्या से ही तुम्हें बारम बार दुख प्राप्थ हुआ है भगवान की ऐसी वाणी सुनकर वह स्तुति करने लगा साधू ने कहा हे प्रभो आश्चरे की बात है कि आपकी माया से मोहित होने के कारण ब्रह्मा अधिदेवता भी आपके गुणों और रूपों को या थावत रूप से नहीं जान पाते फिर मैं मुर्क आपकी माया से मोहित होने के कारण कैसे जान सकता हूं आप प्रसंद हुए मैं आपकी शरण में आया हूं मेरा जो नौका में स्थित पूरा धन था उसकी आप रक्षा कीजिए उस बनिया की भक्ति युक्त बाणी सुनकर भगवान जनार पूरत सफल हो गया ऐसा कहकर स्वजनों के साथ उसने भगवान की विधिवत पूजा की भगवान श्री सत्यनाराण की क्रिपा से वह आनंद से परिपुरुन हो गया और नाव को प्रत्न पुरुवक संभाल कर उसने अपने देश के लिए प्रस्थान किया साधू बनिया न नगर में जाकर साधू की भार्या को हाथ चोड़ कर प्रणाम किया तथा उसकी अभिष्ट बात कही सेट जी अपने दामात तथा बंधु वर्गों के साथ बहुत सारे धंधाने से संपन्न होकर नगर के निकट पधार गये हैं दूद के मुख से यह बात सुनकर वह अति आ करके वह कलावती भी अपने पती का दर्शन करने के लिए चल पड़ी इससे भगवान सत्यनारायन रुष्ट हो गये और उन्हों ने उसके पती को तथा नौका को धन के साथ हरण करके जल में डुबो दिया इसके बाद कलावती कन्या अपने पती को ना देखकर महान शोक से रुदन करती हुई प्रिथिवपर गिर पड़ी नाव का अदर्शन तथा कन्या को अत्यांत दुखी देखकर भैभीत मन से साधु बनिया ने सोचा यह क्या आस्चर्य हो गया नाव का संचालन करने वाले भी सभी चिंतित हो गये तदनंतर्वा लीलावती भी कन्या को कर ली गई अथवा स्री सत्यनारायन का महाद में कौन जान सकता है ऐसा कहकर वह स्वजणों के साथ विलाप करने लगी और कलावती कन्या को गोद में लेकर रोने लगी कलावती कन्या भी अपने पती के नश्ट हो जाने पर दुखी हो गई और पती की पादुका लेकर उनका अनुगमन करने के लिए उसने मन में निश्चय किया कन्या के इस प्रकार के आचरन को देखकर भारिया सहित वह धर्मग्य साधु बनिया अत्यंत सोक संतप्त हो गया और सोचने लगा या तो भगवान सत्यनारायन ने अपरण किया है अथ्वा हम सभी भगवान सत्यदेव की म प्रणाम किया इससे दीनों के परिपालक भगवान सत्यदेव प्रसन्न हो गए भक्त वत्सल भगवान ने क्रिपापुर्वक आकाश वानी की तुम्हारी कन्या प्रसाद छोड़कर अपने पती को देखने चली आई है निश्चय ही इसी कारण उसका पती अद्रिश्य हो ग घर गई उसने प्रसाद ग्रहन किया पुनह आकर स्वचनों तथा अपने पती को देखा तब कलावती कन्या ने अपने पिता से कहा अब तो घर चलें विलंब क्यूं कर रहे हैं कन्या की यह बात सुनकर वनिक पुत्र संतुष्ट हो गया और विती विधान से भगवान सत्य अब इसके बाद में दूसरी कथा कहूंगा आप लोग ध्यान पुर्वक सुनिये अपनी प्रजा का पालन करने में तक पर तुंग धवज नाम का एक राजा था उसने सत्यदेव के प्रसाद का परिद्याक करके दुख प्राप्त किया एक बार वहवन में पस्वों को मार कर वट रिक्ष के नीचे आया वहां उसने देखा कि गोप गण बंधू बांधों के साथ संतुष्ट होकर भक्ति पुर्वक भगवान सत्यदेव की पूजा कर रहे हैं राजा यह देख कर भी अंकार वस न तो वहां गया और नाहीं उसने भगवान सत्यनारायन को प्रणाम ही किया पूजन के बाद सभी गोप गण भगवान का प्रसाद राजा के समीब रखकर वहां से लौट आये और इच्छा नुसार उन सभी ने भगवान का प्रसाद ग्रहण किया इधर राजा को प्रसाद का परिज्या करने से बोहत दुप्राप्त हुआ उसका संपुर्ण धन धान्य एवं सभी सौ पुट्र नष्ट हो गये राजाने मन में यह निश्चय किया कि अवश्य ही भगवां सत्यनराइंड नहें हमारा नाश किया है इसलिए मुझे वहाँ जाना चाहिए वहा 주는 श्री सत्यनारेण भगवान का पूजन हो रहा था ऐसा मन में निश्चय करके वह राजा गोपगड़ों के समीप गया और उसने गोपगड़ों के साथ भकती श्रद्धा से युक्त होकर विद्य विधान पुर्वक भगवान सत्यदेव की पूजा की भगवान सत्यदेव की प्रम दुरलब स्री सत्यनारेण वरत को करता है और पुन्यमई तथा फल प्रदाइनी भगवान की कथा को भक्ती युक्त होकर सुनता है उसे भगवान सत्यनारेण की क्रिपा से धन धान्य आदी की प्राप्ती होती है दरिद्र भी धनवान हो जाता है बंधन में पड़ा ह है ब्रामणों इस प्रकार मैंने आप लोगों से भगवान सत्य नारायन के व्रत को कहा जिसे करके मनुसी सभी दुखों से मुक्त हो जाता है कली युग में तो भगवान सत्य देव की पूजा विशेश फल ब्रदान करने वाली है है मुनिश्वरों पुर्वलोक में जिन ब्रामण हुए और इस जन्मे में भगवान क्रिष्ण का ध्यान करके उन्होंने मुक्ष को प्राप्त किया लकड हारा भील गुहों का राजा हुआ और अगले जन्मे में उसने भगवान श्री राम की सेवा करके मुक्ष को प्राप्त किया महराज उलका मुख दूसरे जन् जेंगनाथ जी की पूजा करके अंत में वैकुंठ लोग को प्राप्त किया। इसी प्रकार धार्मिक और सत्यवरती साधु पिछले जन्म के सत्यवरत के प्रभाव से दूसरे जन्मे में मोर्ध्वज नामक राजा हुआ। उसने आरे से चीर कर अपने पुत्र की आधी दे भ सब जन्म जन्मांतर में व्रज मंडल में निवास करने वाले गोप हुए। और सभी राक्षसों का संगहार करके उन्होंने भी भगवान का शाश्वत धाम गो लोग प्राप्त किया। तो प्रेमजी बोलिए श्री सत्य नारायन भगवान की जै श्री लक्ष्मी नारायन की स्वामी जन्पातक हरडा ओम जै लक्ष्मी रमडा स्वामी जै लक्ष्मी रमडा रत्न जडित सिंहासन अदभुत छविराजे नारद करत निराजन घंटा ध्वनी बाजे ओम जै लक्ष्मी रमडा स्वामी जै लक्ष्मी रमडा प्रकट भये कली कारण द्विज को दरश दियो बूढो ब्राम्हड बने कर कंचन महल कियो ओम जै लक्ष्मी रमडा स्वामी जै लक्ष्मी रमडा दुर्बल भील कठारो जिन पर क्रिपा करी चंद्र चूड एक राजा दिन की विपति हरी ओम जै लक्ष्मी रमडा स्वामी जै लक्ष्मी रमडा वैश्य मनोरत पायो श्रद्धात जदीन ही सोफल भोग्यो प्रभूजी फिरस्तूती कीन ही ओम जै लक्ष्मी रमडा स्वामी जै लक्ष्मी रमडा भाव भक्ति के कारण चिन चिन रूप धर्यो श्रद्धा धारण कीनी तिन को काज सर्यो ओम जै लक्ष्मी रमडा स्वामी जै लक्ष्मी रमडा ग्वाल बाल संग राजा वन में भक्ति करी मन वांचित फल दीन हो दीन दयाल हरी ओम जै लक्ष्मी रमडा स्वामी जै लक्ष्मी रमडा चडहत प्रसाद सवायो कदली फल मेवा धूप दीप तुलसी से राजी सत्य देवा ओम जै लक्ष्मी रमडा स्वामी जै लक्ष्मी रमडा श्री सत्य नारायण जी की आरती जो कोई नरगावे रिध्य सिध्य सुख संपती सहज रूप पावे ओम जै लक्ष्मी रमडा स्वामी जै लक्ष्मी रमडा श्री सत्य नारायण स्वामी जन पातक हरडा ओम जै लक्ष्मी रमडा प्रेम से बोलिए स्री सत्य नारायण भगवान की जय और हाँ वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल पर पहली बार आए हैं अच्छी लगी है अगर आज की वीडियो आपको तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ल